अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कुवैत से आज की इम्पोर्टेंट अपडेट है 60 प्लस प्रवासियों को लेकर, जो कि फैसला आ चुका है। जी हाँ दोस्तों, अगले रविवार से आप लोग अपना इकामा रेन्यू करवा सकते हैं। 60 प्लस के लोग, फैसला आ चुका है। साथ ही इंडिया कुवैत और नेपाल की डायरेक्ट फ़्लाइट को लेकर भी बात करने वाले हैं। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बने रहें वीडियो के आखिर तक। कुवैत के न्याय मंत्री जमाल अल जलाबी ने एक बहुत अच्छी खुशखबरी शेयर की है। कल दोस्तों हमने आपको बताया था कि 60 प्लस को लेकर अंतिम फैसला आने वाला है। दोस्तों वो फैसला आ चुका है। न्याय मंत्री जमाल अल जलाबी ने बताया है कि अगले रविवार से 60 प्लस के कुवैत में जो प्रवासी हैं, जिनके पास यूनिवर्सिटी की कोई डिग्री नहीं है, वो अपने इकामा वर्क परमिट को अगले रविवार से रेन्यू करवा सकते हैं। इसके लिए आप लोगों को 250 केडी फीस चुकानी होगी। 60 प्लस प्रवासियों को लेकर कुवैत में ये एक ऐसा मुद्दा था, ऐसा इशू था कि एक साल तक इसके ऊपर कोई फैसला नहीं आया था, लेकिन अब इस फैसले को क्लियर कर दिया है। आप लोग रविवार से अपने इकामा को रेन्यू करवा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, फैसला क्लियर हो चुका है। हालांकि सूत्रों ने सुझाव दिया कि पॉलिसी की कीमत हर एक साल 400 से 500 दिनार के बीच हो सकती है। पहले 500 दिनार से 1000 दिनार तक थी, लेकिन अब 400 और 500 दिनार के बीच रहेगी। तो दोस्तों कुवैत में जो 60 साल से ऊपर के प्रवासी हैं वो अपने वर्क परमिट को रिन्यूअल करवा सकते हैं केवल 250 केडी फीस में। ये सेवा अगले रविवार से शुरू होने वाली है। साथ ही इंडिया कुवैत डायरेक्ट फ्लाइट की बात करें तो कुवैत से कोई फ़्लाइट ऐसी नहीं है जो इंडिया के लिए डायरेक्ट चलाई जा रही हो, लेकिन इंडिया से इंडिगो फ़्लाइट है, एयर बबल है, जिनसे कुछ स्पेशल प्रवासी कुवैत में डायरेक्ट प्रवेश किए हैं। तो लोगों को ये पता है कि डायरेक्ट फ़्लाइट दोनों देशों के बीच ओपन है, क्योंकि अगर नॉर्मली तरीके से ओपन होती तो हर प्रवासी इंडिया से कुवैत डायरेक्ट जा सकता था। इसीलिए कुछ स्पेशल प्रवासी हैं जो कुवैत में डायरेक्ट प्रवेश कर चुके हैं। नेपाल की बात करें तो नेपाल और कुवैत की डायरेक्ट फ़्लाइट पर अभी प्रतिबंध है, डायरेक्ट फ़्लाइट अभी ओपन नहीं है। अगर कोई अपडेट आता है तो आपको इस चैनल पर अपडेट सबसे पहले मिलेगा। साथ ही कुवैत में एक ही दिन में 5176 नए वायरस के केसेस रजिस्टर किए गए हैं। रिकवर होने वालों की संख्या है ठीक होने वालों की 4373 और कुवैत में एक मौत हुई है जो कि वायरस से हुई है। टोटल केसेस की बात करें तो 5,02,630 और टोटल रिकवरीज की बात करें तो 4,54,799।
टोटल डेथ की बात करें तो दो हज़ार चार सौ सतासी। ये टोटल आंकड़े हैं कुवैत के, ये आंकड़े कल के हैं। तो दोस्तों ये थी कुवैत से आ रही कुछ लेटेस्ट अपडेट जो मैंने आप तक शेयर करी। दोस्तों कुवैत की ऐसी ही खबर के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारा नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।